हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं आपकी worksheet, ठीक है, 19 के बारे में। विज्ञान विषय की एक कक्षा सात की आज की तिथि क्या है, 21/9/2021। यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। और इस कार्य पत्रिका को करने से पहले बच्चों एक बात बता दूं कि लास्ट वीक के विनर का अनाउंसमेंट क्या है, हो चुका है और उसके गिफ्ट को भी हमने क्या कर दिया बेटा, पार्सल कर दिया और जल्दी क्या है उस तक वो पहुँच भी जाएगा। इस वीक के विनर का अनाउंसमेंट संडे को करेंगे और इसके पहले वीक के जितने भी विनर रहे उन सभी की वीडियोस हमने अनबॉक्सिंग की, गिफ्ट की पब्लिश की हुई है। आप देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में जाकर वहां से लिंक ले सकते हो। और कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर करिएगा और फुल वीडियो को वॉच करते हुए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आइए देखते हैं क्या दिया गया है। पादपों में पोषण, तो प्रमुख शब्द। अब सब पोषण क्या होता है, तो पोषण की वह विधि जिसमें क्या है, जीव अपना भोजन स्वयं बनाता है और संश्लेषित करते हुए क्या करता है, सब पोषण कहलाती है। ठीक है, यानी इसमें क्या है, पौधा अपने पोषण को, पौधा हो गया या जो भी जीव हो गया, वो अपने पोषण को क्या करता है, स्वयं बनाता है और उसको क्या है, अवशोषित या अवश्ले जो है संश्लेषित करता है। ठीक है, और इसी को क्या बोला जाता है, सब पोषण। विषम पोषण क्या होता है, तो पोषण की वह विधि जिससे, जिसमें जीव अपना भोजन अन्य पादप या जंतु से प्राप्त करता है, जिसे विषम पोषण भी कहलाते हैं। इसके बाद क्या है बेटा, कहने का मतलब यहाँ पर ये है, अच्छे से समझ लो कि जब कोई एक व्यक्ति या कोई एक जीव जब दूसरे जीव को क्या करता है, इस तरीके से खाता है, ठीक है, और उससे क्या है, ताकत इकट्ठा करता है या उससे पोषण प्राप्त करता है, तो वो कहलाता है विषम पोषण। अब क्या है बेटा, देखो, परिजीव एक जो अन्य जीव पर क्या करता है, एक ऐसा पादप या जंतु है जो अन्य जीव के शरीर के अंदर या शरीर पर रहते हुए क्या करता है, उसके भोजन को क्या है, भोजन को उससे अपना भोजन प्राप्त करता है और उसे परिजीव कहलाता है। यानी जब क्या है, एक मान लो पेड़ है, ठीक है, ये बेल का पेड़ है, इसको खसखस बोलते हैं, तो इस ये क्या है बेटा, ये किसी दूसरे पेड़ पर चढ़ जाता है, ठीक है, और उससे क्या करता है, अपने न्यूट्रिशन को प्राप्त करता है। इसके बाद क्या है, पारपोषी कौन होते हैं, तो वह जंतु या वह जीव जो किसी दूसरे जंतु या जीव पर चढ़कर क्या करता है, अपना भोजन प्राप्त करता है, तो जिस पर वो चीज़ चढ़ा होता है, जिस पर वो जीव चढ़ा होता है, उसे बोलते हैं पारपोषी है। ठीक है, इसके बाद क्या है, मृत जीव। तो पोषण की वह विधि जिसमें क्या है, जीव अपना भोजन मृत एवं साइड गले पदार्थ, सड़े गले पदार्थों से प्राप्त करती है, उसे मृत जीवी पोषण कहलाती है। ठीक है, यानी वो जीव, ठीक है, वो पोषण की विधि जिसमें क्या है, कोई एक जीव या भोज, एक जीव अपना भोजन मृत या सड़े गले पदार्थों से प्राप्त करती है, तो उसे मृत जीवी कहलाती है। इसके बाद क्या है, इसके बाद बेटा बोला गया है इसमें, ठीक है, इसमें क्या बोला गया है, कीट भक्षी पादप क्या होते हैं, तो कीटों को खाने वाले जो पौधे होते हैं, ठीक है, उन्हें कीट भक्षी पादप कहते हैं, ठीक है। इसके बाद देखो बेटा क्या बोला गया है इसमें, इसमें बोला गया है जीव द्वारा भोजन ग्रहण, स्मरण के लिए क्या है, जीव द्वारा भोजन को ग्रहण करने एवं उसके प्रयोग की विधि को पोषण कहते हैं। अंतः पोषण अनेक विधियों की होती है, ठीक है। तो क्या है, जो जीव द्वारा पोषण खाया जाता है, ठीक है, जो भी चीज़ खाई जाती है उससे से जो विधि कर कर क्या है उसमें से जो ऊर्जा प्राप्त होती है उसे ही पोषण कहा जाता है। इसके बाद क्या है प्रश्न, कुछ प्रश्न दिए गए हैं बच्चों, इन प्रश्नों को अपनी कॉपी में लिखेंगे, उत्तर जो मैं बताऊंगा वो आप लिखोगे। पहला क्या है, डैश एंड डैश सब पोषण का उदाहरण है, तो बेटा कौन से, पौधे, लिखो पौधे और कवक, पौधे और कवक। इसके बाद क्या हो जाएगा बेटा, मशरूम, ठीक है, सॉरी कवक मैंने लिखवा दिया, यहाँ कवक नहीं होगा बेटा, यहाँ पर हो जाएगा, तो बेटा यहाँ लिख दो पौधे, ठीक है, गलती हो गई है यहाँ पर एक, और यहाँ लिखो शैवाल, ठीक है, पौधे और शैवाल जो होते हैं इसका उदाहरण होते हैं। मशरूम, ठीक है, डैश पोषण का उदाहरण है, तो मशरूम कौन से पोषण का उदाहरण हो जाएगा बेटा, मशरूम जो है आपका ये हो जाएगा, ठीक है, सेप्ट्रो, ठीक है, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा मृत जीव पोषण। कौन सा, मृत जीवी पोषण, ठीक है, इसे आप लिख लेना मृत जीवी। इसके बाद क्या है, विषम पोषण के दो उदाहरण लिखिए, ठीक है, विषम पोषण जीव के दो उदाहरण लिखिए, तो एक हो जाएगा मानव और एक हो जाएगा पशु। लिखो पशु, कुछ पशु होते हैं जैसे आपका शेर वगैरह हो गया, ठीक है। इसके बाद क्या हो गया, मानव, ठीक, तो पशु और मानव आप इसका क्या कर लोगे, उदाहरण लिख लोगे। इसके बाद निम्नलिखित में से किन्हीं दो कथनों को जो है, जो सही कथन हो उनको बताना है। तो पहला क्या है, कीट भक्षी पादप अपना पोषण केवल कीटों से प्राप्त करते हैं, तो सच्चाई है ये, ठीक है। अमरबेल परिजीव का उदाहरण क्या है, तो अमरजीव परिजीव का एक उदाहरण है, तो ये भी सच है, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको बताया इसे क्या है, इसे बोला जाता है कुटकुस भी बोला जाता है, तो अमरजीव बेल जो है इसका उदाहरण है। आगे आपकी कार्यपत्रिका क्या होती है बेटा, यहीं पर समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने की कोशिश करना। धन्यवाद बच्चों।